अरेस्ट हुए शाहरुख के बेटे आर्यन खान। ना काम आया बड़ा नाम, ना पैसा, ना पावर, ना उनकी लीगल टीम कुछ कर पाई और ना ही गौरी खान वहाँ पहुंचकर कुछ अपने बेटे के लिए कर पाई। आपको बता दें कि कल रात से ही आर्यन खान को डिटेन किया गया था, क्योंकि शाहरुख खान के बेटे हैं, एनसीबी की टीम पर प्रेशर भी बहुत था, इसीलिए कल रात तक बस यही कहा गया था कि एक सुपरस्टार का बेटा है। सुबह तक एनसीबी ने नाम नहीं लिया। सोशल मीडिया पर आर्यन खान के पिक्चर्स और वीडियोस आने के बावजूद भी एनसीबी ने नाम नहीं लिया था और खबरें थी कि एनसीबी के ऊपर प्रेशर है ये नाम नहीं लेने का या आर्यन खान को अरेस्ट करने से बचाने के लिए ShahrukhKhan हर एक कोशिश कर रहे हैं, लेकिन शाहरुख की ये कोशिशें नाकामयाब रही। आर्यन खान को आज मेडिकल टेस्ट करवाने के बाद एनसीबी ने अरेस्ट कर लिया गया है। ताज़ा तस्वीरें एनसीबी के ऑफिस के बाहर से आर्यन खान की आ चुकी है। आपको ये भी बता दूँ कि शाहरुख खान ने अपनी लीगल टीम को सुबह ही एनसीबी के ऑफिस भेज दिया था, जिसमें कहा जा रहा है कि वकील वही है जो रिया चक्रवर्ती के मामले में रहे, यानी कि सतीश मानशिंदे। इंडस्ट्री में ज़्यादातर हाई प्रोफाइल केसेस यही वकील मैनेज करते हैं। इसी बीच मीडिया जो मन्नत के बाहर भी मौजूद थी, उन्होंने देखा कि किस तरीके से शाहरुख के घर से एक के बाद एक तीन चार गाड़ियां निकली, जिसमें शाहरुख के सिक्योरिटी गार्ड्स और कहा जा रहा था कि गौरी खान जो है एनसीबी के ऑफिस के लिए रवाना हुई, लेकिन वहां पहुंचकर गौरी खान भी कुछ नहीं कर पाई। एनसीबी की टीम ने आर्यन खान को ड्रग्स के मामले में अरेस्ट किया है। सेक्शन 27 के तहत बुक किया गया है आर्यन खान को। आर्यन खान के अलावा डिटेन किए गए लोगों में से मुनमुन भनेजा और अरबाज मर्चेंट को भी अरेस्ट किया गया है। फिलहाल आर्यन खान को कोर्ट में पेश किया जाएगा। एनसीबी की कोशिश रहेगी कि कम से कम तीन दिनों की कस्टडी आर्यन खान की मिल जाए, लेकिन हो सकता है कि उन्हें पुलिस की जगह जुडिशियल कस्टडी भी मिल जाए। रिपोर्ट्स के मुताबिक आर्यन खान के पास ड्रग्स मिले। उन्होंने ये ड्रग्स अपने लेंस बॉक्स में कैरी किए थे। कुछ लोगों ने ड्रग्स अपने शूज़ में भी कैरी किए थे। कोकेन, एमडीएमए जो कि हाई ड्रग्स होते हैं, वो इन लोगों से जब्त हुए हैं। तो ऐसे में शुरू से ही खबर आ रही थी कि ये इतने इजीली फ्री नहीं होंगे, लेकिन शाहरुख खान बड़ा नाम है, दस लिंक है उनके, पावरफुल आदमी है, तो क्या पता अपने बेटे को छुड़वा दे बिना नाम बाहर आने दिए। लेकिन अब सोशल मीडिया बहुत सतर्क हो गया है। जैसे ही खबर आई, मीडिया सभी जगह फैल गई और कुछ ही घंटों में तो आर्यन खान की फोटोज़ भी सामने आ गई। एनसीबी ने ऑफिशियली नहीं कहा था, उससे पहले ही आर्यन खान की एनसीबी के ऑफिस से पिक्चर्स सामने आ गई थी। किसे पता था कि बॉलीवुड इंडस्ट्री के सबसे बड़े सुपरस्टार का बेटा बॉलीवुड में फेमस तो होगा, लेकिन फिल्मों से नहीं बल्कि ड्रग्स मामले से।